नमस्कार आप शभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर मैं आचारे पंकत सास्त्रिया आपका अपने चैनल पर हारदी का विनंदन करता हूँ उपस्तित हूँ जोती समध बहुती महत्पून जानकारी को ले करके और जानकारी का जो चर्चा का आज का जन इत्यादी सभी शुब महुर्थ हम दे चुके हैं और आज हम बात करेंगे वहन का क्रय विक्रय करने के लिए विशेश महुर्थ जब भी हम दो पहिया वचार पहिया गाड़ी लेते हैं मोटर साइकल इत्यादी लेते हैं साइकल लेते हैं तो हमें शुब महुर्थ को ल बना रहे हैं तो आपको निश्चित रूप से शुम मोर्थ पर ही गाड़ी लेनी चाहिए जब भी हम वाहन भूमी इत्यादी खरीदते हैं तो हमें यह देखना चाहिए कि जिस भी दिन हम यह चीज खरीदे हैं हमारे ग्रह के अनुसार कितना हमारे लिए शुब रहने वाला है कई जातकों को होता है कि जो वार उनके लिए अत्यनत शुब नहीं होता है उसी वार को चीज़ें खरीद लेते हैं नुकसान होता है और फिर कहते हैं कि हमें ऐसी चीज़ों पर विश्वासी नहीं है लेकिन वास्तिविक रोप यह है कि हमें तिथी, पक्ष, वार और अपना विशेश अंक को देखकर ही यह सब चीज़ें क्रे विक्रे करने चाहिए तो ऐसे ही गाड़ी आभोशानादी बहुमुल्य वस्तों खरीदने के लिए विशेश मोर्त होते हैं उन मोर्तों को कहते हैं द्विपुषकर योग और त्रीपुषकर योग अर्थात द्विगोनित होते हैं और त्रीपुषकर योग में त्रीगोनित लाब वहानी होती है यदि इन योगों में किसी भी परकार का शुब गाडियम खरीते हैं आबूशन खरीते हैं तो उसकी उत्तर उत्तर ब्रधी होती है जबकि त्रिपुषकर योग ऐसे योग होते हैं कि दियामुन में किसी परकार के हानी हो जाए तो उसी परकार से उसके हानी भी दुगनी या तिगनी होती है इसलिए सदेव आप किसी भी परकार के बहुमुल्यो वस्तुएं पदार्थ खरिदने जा रहे हैं जमीन जायताद, हीरे, जभारात, स्वन्ड चांदी के आवोशन ट्रक, स्कूटर, गाए, बैंस किसी भी परकार का नया उद्योग करना चाहते हैं तो उसमें दिपुशकर और त्रिपुशकर योग विशेश रूप से देखना चाहिए तो आये, जानते हैं कि इस वर्ष सन 2021 में कौन से वह सुब मोर्थ हैं जब आप अपना वाहन खरी सकते हैं तो सन 2021 में विशेश कर जो मोर्थ हैं वह 23 मई, 1 जून, 25 जुलाई, 18 सितंबर, 28 सितंबर, 21 नौंबर और 1 दिसंबर को विशेश रूप से दिपुशकर योग हैं इनमें यदि आप कोई सामान खरीते हैं, जयजाती द्यादी खरीते हैं, गाड़ी वाहनी त्यादी खरीते हैं, तो यह आपको नित्य उत्तर उत्तर वर्धी का कारक रेता है एक बात का और ध्यान लखना होगा आप सभी को कि जितने भी योग होते हैं उन मूर्तों का विशेश शमय होता है तो उसी शमय के अनुसार आप इस्तिथी को ग्रहन करें अर्थात उतने ही समय तक आपको खरिदना चाहिए वहीं त्री पुषकर योग की बात करें तो 19 अप्रेल, 24 अप्रेल, 28 अप्रेल, 2 मई, 12 जून, 22 जून, 26 जून, 6 जुलाई, 15 अगस्त, 24 अगस्त, 39 अगस्त, 8 सितंबर, 17 अक्टूबर, 2 नॉवंबर, 31 दिसंबर और 26 दिसंबर को विशेश रूप से त्री पुषकर योग हैं, इन योगों में नया उद्यान करने से, नया व्यापार करने से, नई गाड़ी खरीदने से, नया मोटर साइकल खरीदने से, कसीव परकार के ये आभूशन खरीदने से, तीन गुना ब्रद्धी निश्चत रूप से होती हैं अयोगो सुयोगो पिचेत, स्यातत दानिमयोगो निहत्तेशो सिद्धम तनोती, यह सूत्र जोतिसका है, निश्चत रूप से, यह आप मोर्तों के अनुशार कारे करते हैं, तो आप के लिए बहुत ही शुब होता है, यह आप फ्यूचर के लिए प्लानिंग कर रहे हैं, कि अत्यादिक लाग मिल सकता है, लेकिन यदि आपको अति सीग्र कारे करना है, महत्तपूर्ण कारे के लिए गाड़ी इत्यादी खरिदनी है, वाहन खरिदना है, ब्यापार के लिए राज की अनुबंद, कॉंटेक्ट, परिक्षा, नोकरी, चुनाओ, आदी, आवेदन, करन भूमी, सवारी, वस्त्र, आवोशनादी का क्रय करने के लिए, सेग्रत आवस्त, यदि कसी भी परकार से कोई भी चीजें खरिदनी हो, और गुरु शुक्र भी अस्त हो, तो निश्चित रूप से सरवार्थ सिद्ध योग, विशेश रूप से जोतिस में दे जाते हैं, सर निश्चित रूप से इन द्विपुषकर और त्रिपुषकर योग में आपको अवश्य खरिदना चे, अवश्य आपके लिए यहाल लावदायर रहने वाला है, तो आपका जीवन मंगल में हो, यही हम मंगल काम नहीं करते हैं, नमस्कार, इस मोर्थ को लेकर के, या द्व पुषकर त्रिपुषकर योग को लेकर कि किसी परकार के कोई संखाई दे आपके मन में हो, निश्चित रूप से आप हमें पूछ सकते हैं, फोन के माध्यम से, मैसेज के माध्यम से, हम आपको उसका समाधान बताएंगे, कब समय और जो तिथिया मैंने बताई हैं, जो डे